आज मैं तुम शिखाऊंगा अगर 300 लोग एक साथ तुम पे हमला कर दें तो तुम्हें कैसे बचना है पैजी मैंने नहीं किया मागी करता है प्र wild之바 . वीटेंड हर कोई अपनी फैमली के साथ इन्जॉय करना पसंद करता है वर्किंग व्यक्टी को दो दिर मिलते हैं जहां पर वै अपने परिवार के साथ बैट कर हस्ता गुद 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 आता है उनके साथ quality time spend करता है और कफिर शर्मा यही entertainment की डोस लेकर के हर weekend आते हैं जहां पुरा परिवार अपनी living room में एक साथ बैट कर इनका show देखता है एक साथ बैटता है और हसी के ठहांगे लगाता है इनी फैंस के लिए बुरी खबर आई थी कि सिधार सागर जल्दी show को अलविदा कहने वाले हैं लेकि सिधार सागर ने खुद ही इस बात पर react करते हुए इस बात की सचाई बताई है Indian Express.com से बात करते हुए सिधार सागर ने कहा है ऐसा कुछ नहीं है कि सिधार सागर और कपिश शर्मा शो के बीच मॉनेटरी विवाद है जिसकी वज़े से उन्होंने शो को अलविदा कहने का निर्ने लिया है इसके अलावा सिधार सागर ने अपनी फीज बढ़ाने की भी बात कही थी कपिश शर्मा के सामने लेकिन मैं राजी नहीं हुए इस पर रियाट करते हुए कॉमेडियन ने कहा मेरे पास इस बात का जवाब नहीं है क्योंकि मुझे पता नहीं है कि आखिर मीडिया में कैसी बाते चल रही है मुझे नहीं पता क्या रिपोर्स आई है मैंने नहीं देखा है बात करें सिधार सागर की परसनल लाइफ की तो इनके फैंस रची तरीके से जानते हैं कि कॉमेडियन की परसनल लाइफ में काफी सारे इशू चल रहे हैं जिसके बाद उन्होंने दकपिश हर्मा शो के साथ इंडस्ट्री में वापस आने का निर्ने लिया था अपने 25 से सिधार सागर ने ओडियोंस को खूब हसाया सिधार सागर अपने किरदार फनवीर सिंग के लिए बहुत ज़्यादा जाने जाते हैं दर असल कॉमेडर नवीर सिंग की बहुत अच्छी मिमिक्री कर लिया करते हैं कमेंट कीजिए अगर आप भी चाहते हैं कि सिधार सागर दकपिश हर्मा शो में वापस आ जाए खबर के रिलेटेड और अपडेट्स आती है तो हम आपको जुरू बताएंगे इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए थैंक्स वर वाचेंग